हलो फ्रेंट्स आज की जो हमारी रेसिपी वो बहुत ही टेश्टी है आपने देखा ही होगा कि आज हम बनाएंगे गुलाब जामुल और मैं आपको बताऊंगे कैसे आप इस रेसिपी को बहुत ही आसान तरीके से घर पर बना सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं तो इसके ल क्लबर माने की आपको ने के अक्डम कुर से मेरे मे की यह शु try it और wh Ya professor theВО i के लिए इलाई जी और अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा बेकिंग पाउडर और इन सब को अच्छी तरीके से मिला लेते हैं और यह भी आपको ड्राइ से लग रहा होगा तो यहां पर क्या करेंगे कि आप चाहिए तो इसमें थोड़ा सा दूर डाल सकते हैं एक दो चम्म होती है ना उसे बड़िया सा मैस करूंगे इससे मैस करने से क्या होगा जो मैं रजगुले हैं बहुत ही अच्छे बनेंगे आप जितना हो सके उतने बड़िया तरीके से मैस कीजिए जितने जादा आप मैस करेंगे उतने बड़िया हमारे रजगुले बनकर त्यार होंगे तो बस इन सब को हमें खटा कर लेंगे ये डो हमारा जो बनकर है वो रेडी हो गया है और बस इसे हम कम से कम 10 से 15 मिनट के लिए ढखका छोड़ देंगे जिससे कि थोड़ा सा ये सैट हो जाए और अब चासनी बना लेते हैं चासनी बनाने के लिए मैंने यहां पे लिए दो पानी तो यहां पर हम जितनी चीनी डालेंगे उतना ही इसमें हम पानी डालेंगे तो बस इसे हम चलाती रहेंगे और थोड़ी देर बाद जो हमाई चीनी है वो पिगल जाएगी यहां पर हमें कोई चासनी नहीं बनानी है बस हमाई चीनी पिगल जाए इसके बाद थोड़ फ्लेवर के लिए इसमें इलाईजी पाउडर भी डाल देंगे इससे और अच्छा फ्लेवर आएगा तो बस देखिए जो हमारी चासनी है वो रेडी हो गई है और अब हम गैस को बंद कर देते हैं तो यह देखिए जो मावा है हमारा पंदमेट हो गए हैं इसको एक बर और मै बनाने हो तो यह बना लीजिए तो मैने मिससाइज पहलिए चोटे छोटे से रसढूले बना ले रही हैं तो यह दार असने को यदि कर देखिए बना कर लिया है और अब इनको फ्लेम पर इसे गर्म किया है और लो फ्लेम भी है तो जो रजगुले है उसे हम लो फ्लेम पर ही फ्राई करेंगे इसकी जो फ्लेम है उसे हम हाई नहीं करेंगे क्या होगा अगर हम फ्लेम को हाई करतेंगे तो जो हमाई रजगुले है उनमें बीच में गांट पढ़ जाएग पर जो होगे ना कि अंदर गांट पढ़ जाएगी वो पढ़ जाती है जैसे रजगुले में तो अगर हम इसे लो फ्लेम पर इसी तरीके से फ्राई करेंगे ना तो जो हमारे रजगुले उनमें गांट कभी नहीं पढ़ेगी तो इसी बज़े से हमारे जो रजगुले होते है ना वो खराब हो जाते हैं तो बस इस तरीके से हम इसे प्राई कर लेते हैं और बस इसे डालने के बाद थोड़ा सा करचुली के हैल्प से थोड़ा सा ओईल को हिलाएंगे इस तरीके से और जब यह थोड़ी से पक जाएंगे इसके बाद हम इसे इस तरीके से करेंगे और बस इनकाल लेंगे और इसे हम अपनी जो चासनी बना के रखी है उसमें हम इसे डाल देंगे तो चासनी भी है वो अभी गरम है तो गरम गरम चासनी इनको हम डाल देते हैं और डालने के बाद इसे हम 10 मिनाट तक टच नहीं करेंगे इसी तरीके से चासनी में पड़े रहने देंगे और 10 प्रेट बाद इने हम अच्छे से डिप कर देंगे दूसरी साइट से भी जो बड़ी आसा इसमें जो चासनी है अच्छे से अब्सॉर्ब कर लें और बस इसके बादे ने हम सर्फ करेंगे तो लीजिए फ्रेंट्स रेडी हैं हमारे टेश्टी से रजगुले एकदम सॉफ्ट और मार्केट से भी अच्छे रजगुले हमारे घर पर बनकर तैयार हो गए हैं तो फ्रेंट्स आप घर पर जरू ट्राई किए जएगा इस रेसिपी को अब बहुत ही आसान है और आप मेरे तरीके से बनाएंगे तो आपको भी कभी रजगुले बनाने में कोई प्राबलम नहीं होगी और आप लोग घर पर जरू ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट करके बताएगा कि आपके रजगुले कैसे बने और हाँ अगर आपको इसी त चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा